हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? तो welcome to DCS doubt clearing series, जिसमें आप मुझे डाउट भेजते हैं Whatsapp Group में, जिसमें से कुछ के वीडियो मैं आपके लिए यहाँ पर लेकर के आता हूँ। तो आज एक ये ऐसा ही डाउट है वेक्टर का, इजी, बहुत इजी क्वेश्चन है, जिसमें अगर आपको खाली क्वेश्चन समझ में आ जाए कि वो क्या बोल रहा है तो आप उसका रिजल्टेंट आराम से निकाल पाओगे। क्वेश्चन पढ़ते हैं। The resultant of three vectors one two and three units, ठीक है, ये वन टू और थ्री यूनिट्स आपको क्वेश्चन में दिए हुए हैं कि तीन वेक्टर हैं जिनका मैग्नीट्यूड कितना है one two and three। Whose direction are those of the sides of equilateral triangle। अगर आप एक equilateral ट्रायंगल लो जिसमें आपको मालूम है सारे एंगल के, सारे साइड्स के बीच में एंगल कितना होता है 60 डिग्री, तो इसकी जो साइड्स है उस डायरेक्शन में ये तीन वेक्टर हैं वन टू एंड थ्री। तो आपको बोला है कि इन तीनों का जो रिजल्टेंट है वो फर्स्ट वेक्टर से कितना एंगल बनाएगा, 30 डिग्री, 15 डिग्री, 100 डिग्री या 150 डिग्री। चलो, तो यहाँ पर बस आपको ये समझना है कि अगर एक ट्रायंगल दिया हुआ है आपको तो हर दो वेक्टर के बीच में 60 डिग्री होगा। अगर वन वेक्टर है तो दूसरा उसके 60 डिग्री और फिर जो तीसरा है उसके 60 डिग्री। तो मतलब अगर आप उसको अगर एक ही पॉइंट से बनाओगे तो अगर वन वाले को अगर आपने हॉरिजॉन्टल में मान लिया तो यहाँ से सेकंड वाला वन से ऐसे 60 डिग्री बना रहा था तो उठा के आपने यहाँ पर रख दिया तो ये एंगल कितना हो जाएगा 60। और जो तीसरा वाला था वो इस पॉइंट से यहाँ से वहाँ से ऐसे 60 इधर बना रहा था, यस सेकंड वाले से 60 डिग्री बना रहा था। तो अब देखो अगर ये एंगल 60 होगा, खुद देखो अगर ये एंगल 60 होगा तो आप लोग बोल सकते हो कि ये एंगल भी कितना होगा 60, मतलब कि ये एंगल भी कितना हो गया 60। अब तीन वेक्टर है, वन मैग्नीट्यूड का, टू मैग्नीट्यूड का और थ्री मैग्नीट्यूड का। इन तीनों का आपको क्या निकालना है, रिजल्टेंट निकालना है। तो देखो क्या करो, इस टू के टुकड़े कर दो, सिंपल थ्री के टुकड़े कर दो। इस टू का टुकड़ा करोगे तो क्या होगा, देखो टू का एंगल के पास वाला कॉस थीटा, एंगल के दूर वाला साइन थीटा। तो एंगल के पास वाला तो ये क्या हो जाएगा cos theta, two cos sixty, two into cos sixty, cos sixty मतलब कितना, कॉस सिक्सटी आपका हो जाएगा साइन थर्टी के बराबर वन बाई टू, तो two into one by two इधर हो जाएगा वन, इस टू वाले का इधर साइड कंपोनेंट कितना आ जाएगा वन, और टू का ऊपर वाला कंपोनेंट कितना आ जाएगा two into root three by two, मतलब कि खाली रूट थ्री। चलो इसको भी तोड़ते हैं, इस तीन वाले को तोड़ते हैं, तीन मैग्नीट्यूड वाले को। तो एंगल के पास वाला कॉस थीटा, एंगल के दूर वाला साइन थीटा। तो इधर जो कंपोनेंट आएगा वो कितना आएगा थ्री कॉस सिक्सटी, मतलब थ्री बाई टू, मतलब one point five plus one point five. और देखो नीचे, नीचे जो कंपोनेंट आएगा वो कितना आएगा आपका थ्री साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी मतलब रूट थ्री बाई टू, तो three root three by two. बस अब देख लो नेट नेट कितना है, नेट हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में वन उधर और one, one plus one point five इधर, उधर कितना है वन प्लस वन पॉइंट फाइव और इधर कितना है वन, तो वन और वन एक दूसरे को मार डालेंगे बेरहमी से, बचेगा कितना सिर्फ वन पॉइंट फाइव। तो इधर हो गया नेट आपका वन पॉइंट फाइव, ऊपर कितना रूट थ्री और नीचे कितना वन पॉइंट फाइव रूट थ्री, तो नेट नेट नीचे कितना हो जाएगा रूट थ्री बाई टू। अब आपको इनका रिजल्टेंट निकालना है कि वो इससे कितना बना रहा है वाई एक्सिस से, तो मान लो कि रिजल्टेंट बना रहा है थीटा, तो टेन थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, tan theta is P by B, तो टेन थीटा तो पी बाई बी, तो वन पॉइंट फाइव मतलब थ्री बाई टू Three by two divided by root three by two मतलब into two by root three. तो टू ने टू को मार दिया और थ्री ने रूट थ्री को मार दिया, तो खाली एक रूट थ्री बच गया। ऊपर थ्री लिखा हुआ है मतलब root three into root three लिखा हुआ है, एक root three root three cancel हो गया, खाली कितना बच गया रूट थ्री। और टेन थीटा रूट थ्री कब होता है, सिक्सटी डिग्री में। मतलब ये जो रिजल्टेंट बना पूरा, इन तीनों का जो रिजल्टेंट बना वो कितना एंगल में बन रहा है, 60 डिग्री में, यहां से 60 डिग्री में। तो पहले वाले से फर्स्ट वेक्टर से आपको एंगल बताना है, तो ये कितना 90, 90 प्लस 60, 150। तो देखो D is the correct answer, fourth one is the correct answer. ठीक है, तो ये क्लियर हो गया। कोई भी और अगर परेशानी है आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ, और अगर आपके भी कोई डाउट है क्लास नाइन से लेकर के ट्वेल्थ तक physics के कोई भी डाउट, तो Whatsapp Group अभी ज्वाइन करो जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, और वहां जाकर के अपने क्वेश्चन को पोस्ट करो। फिर मिलूंगा अगले वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और देखते रहो Sourabh Sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।